स्वच्चता वियान की खुले आम उड़ाई जा रही हैं धजियां ग्राम पंचात बढ़वारा में फैला गंदिगी का अमबार 12 सरकार वा मद्धिप्रदे सरकार के द्वारा लाखो करोड रुके बज़ट देने के बाद भी 13 ग्राम पंचात वेवं जनप्रदपंचायत वेवं 50 सवच्चता हवियान का पड़ाया जा रहा है वहीं जिल्य अधिकार्य हुद वारा एक स्वच्चचता हवियान का सेल्फी—पोइजच सवच्चता हoustरक जहां से निकलना मुश्किल हो जाता है वो मुसी जगे पर पीने वाला नल कनेक्शन भी लगा हुआ है जिससे ग्रामवाजी गंदा पानी पीने को मजबूर है जिसमें सच्चता अभियान के नाम पर जिम्मेदार लाखो के फंड निकाल कर भर्षचाचार की भेंट चड़ा रहे हैं ग्रामवाजी का कहना कि सरपंच से कई बार बोलने पर भी साफसपाई नहीं कराई जाती कई गरीब लोगों के घरों में नाली का गंदा पानी गुस्ता है लेकिन नाहीं नालीयों और नाहीं नाल के आसपास साफसपाई कराई जाती है वहीं पूरे मामले में सरपंच का कहना कि ग्रामवाजी खुद ही घर का पूरा कचड़ा उठा कर सड़कों के बाहर फेक देते हैं एवं नालीयों में डाल देते हैं जिससे गंदगी फैली हुई है हाला कि मैं सब्ता में एक बार जरू साफसपाई करवाता हूँ लेकिन ग्रामवाजी मानते ही नहीं वह सारा कचड़ा नालीयों और सड़क पर डाल देते हैं सब यही नल का पानी पी थे क्या इस नल में क्या है सब जैसे लाइट बंद हो गई अजनली घर बाले जेते हैं यही का पूरा चमड़ावल से यही का निफतार हो थे इत्ती गंदगी में आप लोग कैसे पानी पीते होंगा तो कहीं पानी यही का जुगार नहीं है सर पंच लोगों से बात नहीं किया थे हो गाजाब तो कहते हो जाएगा हो जाएगा कितने दिनों से हैं यह साब तब दीवाल गिरी ती पानी भारा तक दिखाई थे किसी ने कुछ ने किया कि indi साने हो तो साबस्पाई होती पांच दाविंगी में ऩ thats के बराबर कर देक्ट थे जिते तक नहीं वहां देखने से तो ऐसा लग रहा है कि कि हा साबस्पाई होती ही कि हुए कि यह आप जो तना कचड़ा निकाल सफेंक दिये सु पांच छे दिन बराबर हो जाता है। देश का सपना है डिश्टेल इंडिया बनाने का आपका नहीं है क्या। नहीं हमारा कैसे नहीं हमारा तो हम कहते हैं डेली बने डेली सफाई हो।